Hello everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज एक कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे, ऐसी ही बहुत ही जनरल डिस्कशन करेंगे Security dilemma में। तो International Relation जब आप पढ़ते होंगे तो ये टर्म शायद आपने पढ़ा होगा इंटरनेशनल थ्योरीज में, स्पेशली जब आपने रियलिज़म पढ़ा होगा। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में रियलिस्टिक अप्रोच जब आपने पढ़ा होगा, हॉन्स जे मॉर्गेंथाउ को पढ़ा होगा, तो आपने Security dilemma के कॉन्सेप्ट को ज़रूर पढ़ा होगा। तो आज हम यही समझेंगे कि what is security dilemma, what are the consequences of the security dilemma, या क्रिटिसिज्म क्या है Security dilemma के। तो जो Security dilemma है, फर्स्ट ऑफ ऑल एक कोर कंसेप्ट है, कोर प्रिंसिपल है किसका, रियलिज्म का। और रियलिज्म आपको पता है कि एक मेजर अप्रोच है In International Relation, जहाँ पर हम International Relation की या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का एनालिसिस किस बेसिस पे करते हैं कि एक्टर्स का नेचर कैसा है, और एक्टर्स का नेचर वैसा ही होगा जैसा ह्यूमन बीइंग का होता है। सो ह्यूमन बीइंग क्या है, पावर सीकर होता है, ज़्यादा से ज़्यादा पावरफुल बनना चाहता है, राइट, पावर कॉन्सेंट्रेट करना चाहता है। तो इस वजह से International Relation की जो एनालिसिस है वो पावर के बेसिस पे की जा रही है। ये रियलिज्म होता है, ओके। और जो Security dilemma है ये रियलिज्म का कोर प्रिंसिपल है। अब ये कैसे है, तो जो Security dilemma के सपोर्टर हैं वो कहते हैं कि जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से है जहाँ पर जो स्टेट हैं, जो नेशन स्टेट हैं, they are not assured about their security. So nation state जो कंट्रीज़ हैं वो अपनी सिक्योरिटी को लेकर कभी भी निश्चिंत नहीं रह सकती हैं कि नहीं भाई अब फाइनली हमने न्यूक्लियर वेपन अचीव कर लिया तो फाइनली अब हम सिक्योर हो गए, हम पर कोई अटैक नहीं करेगा। ऐसा कुछ नहीं है। क्या अमेरिका ने कभी सोचा था कि उसके, अ, जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है उस पर अटैक हो जाएगा, राइट? तो कंट्रीज़ कभी भी, अ, अपनी सिक्योरिटी को लेकर एश्योर नहीं हो सकती हैं कि नहीं भाई बस अब हमारे पास इतने वेपन्स हैं तो अब हमारी सिक्योरिटी गारंटीड है। तो सिक्योरिटी गारंटीड नहीं होती है इंटरनेशनल सिस्टम में। क्यों नहीं होती है? क्योंकि इंटरनेशनल सिस्टम का जो स्ट्रक्चर है वो अनार्की वाला है। अब ये कैसे? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे एब्सेंस ऑफ कॉमन अथॉरिटी है टू पनिश दी एग्रेसर्स। मतलब जो वॉर करेगा, जो, जो कन्फ्लिक्ट करेगा, ऐसे लोगों को पनिश करने के लिए कोई ग्लोबल अथॉरिटी नहीं है, कोई ग्लोबल गवर्नमेंट नहीं है कि जो इनको पनिश कर सके। भाई फॉर एग्जांपल इंडिया में हम रहते हैं, हमारी नेशनल गवर्नमेंट है इंडिया में, इंडियन गवर्नमेंट, भारत सरकार। अगर इंड-, कोई भी इंडिया में, इंडियन सोसाइटी में कुछ भी अगर गलत होगा, लॉ को वायलेट करेगा, वायलेंस फैलाएगा, तो इंडियन गवर्नमेंट, भारत सरकार उसे पनिश करेगी ना, चाहे वो पुलिस का यूज़ करे, चाहे वो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन का यूज़ करे, कैसे भी।
वर्ल्ड लेवल पे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ऐसी कोई गवर्नमेंट नहीं है। सो कॉमन अथॉरिटी ना होने की वजह से क्या है, ट्रस्ट डेफिसिट है। कंट्रीज़ को एक दूसरे पे भरोसा भरोसा नहीं है, राइट right? कि नहीं भाई अगर मैं अभी शांति से बैठ गया तो ये मेरे पे अटैक नहीं करेगा। तो ट्रस्ट डेफिसिट है। इंडिया को चाइना पे ट्रस्ट नहीं है, चाइना को इंडिया पे ट्रस्ट नहीं है, इंडिया को पाकिस्तान पे ट्रस्ट नहीं है, पाकिस्तान को इंडिया पे ट्रस्ट नहीं है कि ये हम पर कभी अटैक नहीं करेंगे। नेशनल इंटरेस्ट की जब भी बात आएगी तो लोग ऐसा काम करेंगे। तो अभी आपको ये समझ में आ गया कि इंटरनेशनल स्ट्रक्चर कैसा है, इंटरनेशनल सिस्टम कैसा है, कैसा सिस्टम है जहाँ पर कोई कॉमन अथॉरिटी नहीं है, और इसी सिचुएशन को हम बोलते हैं अनार्की, राइट। और जब इंटरनेशनल सिस्टम अनार्की वाला है तो जो नेशन स्टेट है वो अपनी सिक्योरिटी को लेकर श्योर कैसे हो सकते हैं, कैसे वो सोच सकते हैं कि जो हमारी सिक्योरिटी है वो गारंटीड है। तो Security dilemma समझ में आया कि भाई हर नेशन स्टेट क्या है, अपनी सिक्योरिटी को लेकर चिंतित रहते हैं और लगातार प्रयास करते हैं कि हम सिक्योर रहें। सो जब Security dilemma है, वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है, तो व्हाट नेक्स्ट? तो अब अब ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? तो स्वाभाविक सी बात है नेशन स्टेट क्या करेंगे, they will try to increase their power, अपनी पावर को इंक्रीज करेंगे फॉर देयर सर्वाइवल, कि हम सेफ रहें, सिक्योर रहें, इसके लिए हमें लगातार अपनी पावर को इंक्रीज करते रहना होगा। गेटिंग इट? अब व्हाट नेक्स्ट? अगर लोग लगातार अपनी पावर को इंक्रीज करेंगे तो फर्दर क्या होगा, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस यही होंगे कि अगर आप एक स्टेट अपनी पावर को इंक्रीज़ कर रहा है तो ये क्या करेगा, दूसरा इनसिक्योर हो जाएगा, और फिर वो क्या करेगा रिटर्न में, रिएक्शन क्या होगा उसका, वो अपनी पावर इंक्रीज़ करेगा। फॉर एग्जांपल ये पाकिस्तान है और ये इंडिया है, राइट। अगर इंडिया ने अपनी पावर बढ़ाई, न्यूक्लियर टेस्ट किया, तो पाकिस्तान इनसिक्योर हो गया। अब इसे अपनी पावर की टेंशन होने लग गई, इसने भी कहा कि भाई रुको हम भी न्यूक्लियर टेस्ट कर लेते हैं। गेटिंग इट? तो ये जो रेस है ये चलती रहती है। एक नेशन स्टेट जब अपनी पावर को इंक्रीज़ करता है तो ये दूसरे नेशन स्टेट को इनसिक्योर बनाता है, और फिर इसमें रिएक्शन क्या हो देंगे दूसरी नेशन स्टेट, वो भी अपनी पावर को इंक्रीज़ करेंगे, और अल्टीमेटली कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगा, वॉर हो सकता है। अगर लगातार अपनी पावर को इंक्रीज़ करते रहेंगे तो वॉर ही होने के चांसेस बढ़ेंगे ना। तो Security dilemma में एक बात कही जाती है कि nations are always in the state of war. जो नेशंस हैं ये हमेशा वॉर की कंडीशन में रहते हैं, या तो वो वॉर के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं खुद को कि अपनी पावर को बढ़ा रहे हैं, फिर दूसरा भी अपनी पावर को बढ़ा रहा है, और या तो वो एक्चुअल पावर, एक्चुअल वॉर पे हैं, इन्वॉल्व हैं। तो जो नेशन है they are always in the war.
या तो वो प्रिपरेटरी स्टेज में है, प्रिपेयर कर रहे हैं, इनिशियल स्टेज में है, या एक्चुअल वॉर पे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी रसिया यूक्रेन क्या है, एक्चुअल वॉर पे हैं। गेटिंग इट? अब ये तो था Security dilemma का कॉन्सेप्ट। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। क्रिटिसिज्म, तो बहुत सारे क्रिटिक्स कहते हैं कि ये जो Security dilemma का कंसेप्ट है ना, ये यूरोसेंट्रिक कंसेप्ट है। जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उन्होंने इस कंसेप्ट को कंस्ट्रक्ट किया है, बनाया है जानबूझकर, ताकि अपने एक्टिविटीज़ और अपने एक्शंस को वो जस्टिफाई कर सकें कि वो अगर वेस्टर्न वर्ल्ड अपनी पावर को इंक्रीज़ कर रहा है तो वो कहेगा भाई Security dilemma है, हम अपनी सिक्योरिटी के लिए अपनी पावर को इंक्रीज़ कर रहे हैं, न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे हैं। गेटिंग इट? तो बहुत सारे क्रिटिक्स इसे क्रिटिसाइज़ करते हैं कि वेस्टर्न वर्ल्ड ने इसे अपने लिए ये, ये कंसेप्ट बनाया है। इसी तरीके से एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं अलेक्जेंडर वेंट, जो कहते हैं कि Security dilemma का जो कंसेप्ट है ये सब्जेक्टिव अंडरस्टैंडिंग है और ये कंस्ट्रक्टेड है। तो अलेक्जेंडर वेंट क्या है, एक सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं जो बात करते हैं कि Security dilemma का कंसेप्ट कुछ और नहीं, ये कंस्ट्रक्टेड नोशन है, कंस्ट्रक्टेड आइडिया है जो जानबूझकर बनाया गया है ताकि खु-, अ, कुछ नेशन स्टेट अपने नेशनल इंटरेस्ट को सर्व कर सके। तो ये क्रिटिक्स का कहना है। तो, अ, आई होप कि Security dilemma का कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा गाइज यहाँ पर। एंड, uh, ये डिटेल में हमने यहाँ पर देखा कि कैसे ये काम करता है, अनार्की क्या है, वर्ल्ड गवर्नमेंट क्या होती है, Security dilemma के, uh, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, क्रिटिसिज्म क्या है, ये सारी चीज़ों को हमने समझा। तो आई होप कि अभी इस वर्ड से आप अवेयर हो जाओगे, ताकि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पढ़ते समय ये वर्ड आपको बार-बार मिलेगा तो आप इस वर्ड को, अ, पता होगा और किस कंटेक्स्ट में यूज़ हो रहा है ये भी पता होगा। जहाँ पर भी Security dilemma यूज़ हो रहा है इट मीन्स दैट कि ये रियलिज्म की बात कर रहे हैं International Relation में। गेटिंग इट? सो कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड, uh, आई होप कि आज का डिस्कशन आपको अच्छा लगा होगा। Thanks for watching and, uh, yes, please like, share and subscribe my channel. See you in the next video. Bye bye, take care.